अब क्या रहा भई यह अगे देखिए रबड़ी तिकनी जादा कॉंटिटि में रबड़ी भी डाली जा रही है तो इसमें मैं हूँ लख्लों की फेमिस चौरस्टिया की लस्टी पे तुछ लिए ट्राई करते हैं यहां की लस्टी नमस्का रंगर जी कैसे हैं अच्छे हैं क लस्टी जिसे कहते हैं यह कब से सौप अपकी बूली एं साप के मेरे लंसम 25 वर्ष हो रहे हैं 25 साल से मतलब जी तो चलिए अब आपको लस्टी की में की दिखाते हैं जाली हो गये सबसे परदे गाई इसमें 4-5 kg दाईडा गया है देखिते हैं इसको अच्छे से फेटा ज जाएगा तो यह पतला हो जाएगा तब यह रसी बनती है तो जो लसी बन चुकी इसको यह बाल्टी में खाली किये जा रहा देख जिखते हैं कि अब यह दिखिए यह आगे लख्षी कि अब आप कि अब आगे लख्षी कि अब यह कुलड़ वाली केमस दस्थि अब यह इसका क्या प्राइज रहता है कुलड़ वाली कि अब क्या आ रहा है यह अब क्या आ रहा है कि यह रवड़ी तिकने जादा कॉंड़िटिंग में रवड़ी भी डाली जा रही है रवड़ी इफ्ट लख्षी है यह दे शिक्ते हिए क्या रहा है अब यह देखिए अबावे की स्विस इसके बाद देखिए एक काजी वागया राइफ रूड से घरभूल यह प्रिवर उपर से आरा फ्लिवर हमारी कोसित यही रहते है कि कस्टमर से किसी प्रकार की कोई शिकायत उस शिकायत को दूर कर सके और दुबारा वह ऐसी शिकायत ना है क्योंकि दस कस्टमरों में दो चार कस्टमर अपना सुजाओ जुरूर देते हैं उस सुजाओ पर हम अमल होते हैं कि क्या कमी है और हमारी कोसित एक कस्टमर को लसी पंस आनी चाहिए लसी के अलाव भी और यह कुछ मिलती के वाल लसी है रबडी है और जानों में केशरिया अबड़ी है केसरिया दूद है और हमारे पास थोड़ा सा मेवा में साल्ट काजू रहता है और फिर हमारी फेमस लस्पी है नाम से हमारी टाइमिंग है 1130 से राद के 1130 लोकेशन नाके से रकाब गंच के बीच में मिटकल कालिज रोड सुभास मार्क पी हमारी शौफ है लोकेशन है 296 बटे तीन रानी गंज स्वास मार्क लखनव यहां की लख्षी बहुत यदा टेश्टी है लोकेशन तो अंकल जी ने बता दिया है तो आप आसपास रहते तेंग बाराटे के रूप क्राई करेंगा तो यह हाई लख्षी रेडियो देगे यह रोकेशन करते है लाराइस